नमस्कार दोस्तों, चक्रवाती तूफान बिपरजॉय ने अपनी तबाही मचानी शुरू कर दी है और आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कैसे तेजी से ये आगे बढ़ रहा है और आज विभिन्न इलाकों पर राजस्थान में तबाही मचाने के साथ भारी बरसात करेगा। वहीं दोस्तों, राजस्थान के विभिन्न इलाकों पर भारी हलचल है और कई जगह पर भारी बरसात को लेकर अलर्ट भी जताए जा रहे हैं। तो कैसा रहेगा आपके यहाँ पर मौसम, कहाँ कहाँ पर भारी बरसात होगी, कितनी तबाही देखने को मिलेगी, कब आपके यहाँ पर चक्रवात की एंट्री होगी, एकदम सही जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप राजस्थान के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। वहीं दोस्तों, राजस्थान के विभिन्न इलाकों पर रेड अलर्ट जारी कर दिया है। बाड़मेर, जोधपुर समेत कई जगहों पर रेड अलर्ट है। उसके साथ भीलवाड़ा, करौली, सवाई माधोपुर, सीकर, टोंक, बीकानेर में तेज मेघ गर्जना के साथ भारी बरसात होगी। आप पिछले में तीन से चार दिनों से इंतजार कर रहे हैं कब आएगा चक्रवाती तूफान, कब आएगा। तो दोस्तों आज वो तारीख है। जी हाँ दोस्तों, आपके यहाँ पर आज तबाही मचाने आ रहा है और इसी बीच जिला प्रशासन ने दोस्तों भारी बरसात से प्रभावित लोगों के लिए बचाव के लिए जयपुर, कोटा, भरतपुर, उदयपुर, अजमेर, जोधपुर और बीकानेर में राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एसडीआरएफ की आठ और किशनगढ़, अजमेर और एनडीआरएफ की यहाँ पर एक कंपनी तैनात की है। बताया जा रहा है कि आज बाड़मेर, जालौर में अलग अलग क्षेत्रों में अत्यधिक भारी बरसात के लिए रेड अलर्ट जारी किया गया है। जोधपुर, पाली, सिरोही में बहुत से भारी बरसात की संभावना है, जबकि जैसलमेर, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर में भारी बरसात को लेकर अनुमान जताया जा रहा है। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक दोस्तों अगले 24 घंटों तक बाड़मेर, जालोर, पाली, सिरोही के लिए रेड अलर्ट है, जबकि जोधपुर, नागौर, भीलवाड़ा, उदयपुर जिले में भारी बरसात हो सकती है और जैसलमेर, बीकानेर, जयपुर, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, बूंदी, टोंक जिले में अच्छी बरसात होगी। और दोस्तों यहाँ पर भी भारी से भारी बरसात मौसम और तेज हवाएं चलती हुई नजर आ रही हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों कैसे ये चक्रवात तूफान आगे जा रहा है और देख सकते हैं यहाँ पर कितने जिलों को प्रभावित करते हुए दोस्तों ये काफी भयानक रूप से जा रहा है। भले ही दोस्तों इसकी रफ्तार थोड़ी धीमी पड़ गई है, लेकिन ये देख सकते हैं यहाँ पर अगले 24 घंटों के दौरान जो है यहाँ पर रविवार को बाड़मेर, जालोर, पाली और सिरोही में रेड अलर्ट है, क्योंकि दोस्तों ये धीरे धीरे आगे बढ़ता हुआ दोस्तों इन जिलों पर भारी तबाही मचाएगा और आज राजस्थान के विभिन्न इलाकों पर दोस्तों लगभग गर्मी से राहत रहेगी, बरसाती मौसम होगा और कल से यहाँ पर मूसलाधार बरसात को लेकर अलर्ट जताए जा रहे हैं। राजस्थान मौसम विभाग की माने तो बाड़मेर, जालोर, जैसलमेर, जोधपुर, पाली, सिरोही जिले में शुक्रवार को ही प्रभाव देखने को मिल गया था और दो दिन के दौरान दोस्तों यहाँ पर भारी मौसम में बदलाव और तेज हवाएं चलती नजर आ रही है। दोस्तों अगर आप राजस्थान में रहते हैं तो सच सच कमेंट करके बताना कि पिछले दो दिन के दौरान यहाँ पर चक्रवात का असर देखने को मिला है कि नहीं, यहाँ पर तेज हवाएं चलनी शुरू हुई है कि नहीं और आज से दोस्तों भयानक रूप इसका देखने को मिल रहा है। पश्चिमी राजस्थान के बाड़मेर जिले में धोरीमना में छह सेंटीमीटर, नोखड़ा में चार और गुंडा मालानी में तीन, बाड़मेर में दो और चौथान में दो और जालोर जिले के चितलवाना में सात और रानीवाड़ा में दो और बागोड़ा में एक और भीनमाल में एक और पाली के सुमरेरपुर में जो है दो और जोधपुर जिले के ओसिया में एक और जैसलमेर जिले के फतेहगढ़ में एक सेंटीमीटर बरसात हुई है। और यहाँ पर अगले 24 से 48 घंटों के दौरान कई इलाकों और मूसलाधार बरसात होगी। राजस्थान के लगभग सभी इलाकों का मौसम बदल जाएगा। कई बरसातें कई जगहों पर पूरी तरह से गर्मी से राहत और तेज हवाओं के साथ भारी तबाही देखने को मिल सकती है।
बताया जा रहा है कि आज सबसे ज्यादा बाड़मेर, जालोर के अलग अलग क्षेत्रों में अत्यधिक भारी बरसात को लेकर रेड अलर्ट है, जबकि जोधपुर, पाली और सिरोही में बहुत भारी बरसात की संभावना जताई गई है। जबकि जैसलमेर, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर में भारी से भारी बरसात को लेकर अनुमान है और मौसम विभाग के अनुसार बाड़मेर, जालोर, पाली, सिरोही जिले के लिए रेड अलर्ट है। वहीं जोधपुर, नागौर, अजमेर, राजसमंद, भीलवाड़ा, उदयपुर जिले में भारी बरसात हो सकती है। जैसलमेर, बीकानेर, जयपुर, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और बूंदी में अच्छी बरसात देखने को मिलेगी। और यहाँ पर दोस्तों लगभग सभी जगह पर टीम तैनात की गई है और यहाँ पर पूरी तरह से सरकार की तरफ से दोस्तों निर्देश दिए जा रहे हैं कि बिना वजह घरों से बाहर ना निकले, क्योंकि भयानक रूप से दोस्तों बरसात के कारण जानमाल का खतरा भी देखने को मिल सकता है। रेड अलर्ट जारी किया गया है जोधपुर जिले के लिए भी दोस्तों। यहाँ पर बाड़मेर में भी और यहाँ पर भीलवाड़ा, करौली, सवाई माधोपुर, सीकर, टोंक, बीकानेर, नागौर में तेज हवा गर्जन के साथ चक्रवात आगे बढ़ते बढ़ते इन जिलों में तबाही मचाएगा और अनेक इलाकों पर भारी बरसात और कई जगह पर अब तक बाड़मेर में 70 मिलीमीटर बरसात हो चुकी है। वहीं दोस्तों यहाँ पर मूसलाधार बरसात से 17 से अधिक ट्रेनें रद्द हो गई हैं और बाड़मेर के निचले इलाकों में जलभराव हो गया है, यानी पानी भर गया है। इतना ज्यादा बरसाती मौसम देखने को मिल रहा है। उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन पाली, सिरोही व जालोर, चौहटन समेत यहाँ पर भारी से भारी तबाही वाली बरसाती मौसम देखने को मिल रहा है। मौसम विशेषज्ञों की मानिए तो दोस्तों यहाँ पर अनेक इलाकों पर बरसात होगी। आज स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि इन जिलों पर भारी बरसात को लेकर अलर्ट है। तो देखिए यहाँ पर बाड़मेर, जोधपुर, जालोर, पाली में रेड अलर्ट, नागौर, जैसलमेर, अजमेर, राजसमंद, भीलवाड़ा, उदयपुर जिले में टोंक में ऑरेंज अलर्ट, बीकानेर, चुरू, सीकर, जयपुर, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा में येलो अलर्ट है। जबकि अजमेर के कुछ स्थानों पर नागौर, सीकर, पाली, भीलवाड़ा, बूंदी, टोंक, सवाई माधोपुर में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। जबकि जयपुर, जोधपुर, सीकर, झुंझुनू, चित्तौड़गढ़, राजसमंद में येलो अलर्ट जारी किया गया है। राजस्थान में बिपरजॉय का असर काफी भयानक रहा और काफी जगहों पर हाई अलर्ट मोड पर देखने को मिल रहा है। वहीं दोस्तों अब एक एक जिले की बात करें तो देख सकते हैं अजमेर में रात के समय 26-27 तो दिन के समय 26, 27, 28 के करीब तापमान रहेगा। तीन दिन भारी बरसात और इस वक्त जो है अजमेर में भारी बरसात हो रही है और चार दिन तक भारी बरसात को लेकर अलर्ट जताए जा रहे हैं। अलवर की बात करें तो उनतीस तीस रात के समय तो दिन में बत्तीस तैंतीस चौंतीस, तीन दिन भारी बरसात, बिजली चमकेगी। मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और भारी बिजली चमकने को लेकर अलर्ट भी जताया गया है। बांसवाड़ा की बात करें तो 27-28 रात के समय तो दिन में 30-31 चार दिन तक भारी बारिश बरसात को लेकर अलर्ट जारी है। बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, लगातार मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। बांका की बात करें तो उनतीस तीस रात के समय तो दिन के समय आज जो है बत्तीस तैंतीस के करीब तापमान रहेगा। चार दिन भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा। बाड़मेर की बात करें तो 26-27 रात के समय तो दिन में बत्तीस तैंतीस तीन दिन भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। भरतपुर में तैंतीस चौंतीस रात के समय तो दो दिन भारी बरसात और बिजली चमकने, मौसम में परिवर्तन अलर्ट जताए जा रहे हैं। भीलवाड़ा में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय तो दिन के समय यहाँ पर तीस के नीचे तापमान रहेगा। तीन दिन भारी बरसात को लेकर अलर्ट है। बिजली चमकेगी, मौसम में भयानक परिवर्तन देखने को मिलेगा। बीकानेर में अट्ठाईस उनतीस रात के समय तो दिन में तैंतीस चौंतीस तीन दिन बादल छाए रहेंगे, भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन अलर्ट जताया जा रहा है। बूंदी की बात करें तो इस समय बरसात हो रही है, अगले तीन से चार दिन भारी बरसात को लेकर अलर्ट है। यहाँ पर रेड अलर्ट विभिन्न इलाकों पर देखने को मिला है। देश के और दोस्तों यहाँ पर बूंदी में भी भारी बरसात को लेकर अलर्ट है। चित्तौड़गढ़ में तीन से चार दिन भारी बरसात होगी, तापमान में भारी गिरावट। तो दोस्तों राजस्थान के कई जगहों पर दोस्तों तबाही वाली बरसाती मौसम जो है अभी रिकॉर्ड किया जा रहा है। यहाँ पर अभी बताया जा रहा है कि चुरू में भारी बरसात को लेकर अलर्ट है। मौसम में हलचल उतार चढ़ाव जारी है। तेज हवाओं के साथ बरसाती मौसम को लेकर अलर्ट जताए जा रहे हैं। यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोस्तों दौसा में रात के समय 28-29 दिन के समय यहाँ पर भारी बरसात को लेकर अलर्ट जताए जा रहे हैं और बिजली चमकेगी। धौलपुर में 30-31 रात के समय तो दिन में 35-34 चार दिन भारी बरसात होगी। बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन उतार चढ़ाव जारी रहेगा। डूंगरपुर की बात करें तो 26-27 रात के समय तो दिन में 27-28 दो दिन भारी बरसात होगी। बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन उतार चढ़ाव जारी होगा। तेज हवाओं के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। हनुमानगढ़ की बात करें तो 28-29 रात के समय तो दिन में 31-32 तापमान रहेगा, पाँच दिन बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। जयपुर की बात करें तो 28-29 रात के समय तो दिन में 32-33 चार दिन भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। वहीं दोस्तों जैसलमेर में 27, 28, 29 रात के समय तो वहीं 33, 34 पूरे सात दिन बादलों की आवाजाही, हल्की बूंदाबांदी, मौसम में परिवर्तन होगा। जालौर की बात करें तो 26, 27 रात के समय तो दिन में 27, 28 दो दिन भारी बरसात, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन उतार चढ़ाव जारी रहेगा और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। झुंझुनू की बात करें तो यहाँ पर 28 29 रात के समय तो दो दिन भारी बरसात, मौसम में हलचल उतार चढ़ाव जारी और बादलों की आवाजाही जारी रहेगी। जोधपुर की बात करें तो 27 28 रात के समय तो दिन के लिए यहाँ पर 27 28 29 और तीन दिन भारी बरसात, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन उतार चढ़ाव जारी रहेगा। करौली की बात यहाँ पर करें तो दोस्तों उनतीस तीस रात के समय तो दिन के समय बत्तीस तैतीस पूरे पांच दिनों तक भारी बरसात होगी और मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है। वहीं दोस्तों गोड्डा की बात करें तो मौसम विभाग ने मौसम को लेकर अलर्ट जारी किया है। बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। यहाँ पर नागौर की बात करें तो सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस रात के लिए तो दिन के लिए उनतीस तीस और चार दिन भारी बरसात और बिजली चमकने को लेकर अलर्ट है। मौसम विभाग की माने तो पाली में रात के समय 27 28 तो दिन के लिए देख सकते हैं तीन दिन भारी बरसात होगी और नागौर पाली में अगले दो दिनों तक दोस्तों भारी से भारी बरसात को लेकर अलर्ट है और यहाँ पर बहुत ही ज्यादा बरसात होने और तबाही देखने को मिल सकती है। प्रतापगढ़ की बात करें तो बत्तीस तैतीस रात के लिए तो दिन में तिरतालीस इकतालीस तापमान रहेगा। चार दिन बादल मौसम में हलचल होगी, बरसाती मौसम उतार चढ़ाव परिवर्तन होगा। वहीं दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि राजसमंद में 24-25 रात के लिए तो दिन में यहाँ पर 26, 27, 28, 29 के करीब तापमान रहेगा। तीन दिन भारी बरसात, मौसम में हलचल उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। सवाई माधोपुर में 30-31 रात के लिए तो दिन में यहाँ पर देख सकते हैं चार दिनों तक भारी बरसात और सोमवार मंगलवार को और भी ज्यादा भारी बरसात होगी। बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। और वहीं दोस्तों सीकर में 27, 28 रात के लिए और दिन के समय 30-31 तापमान रहेगा। चार दिन भारी बरसात को लेकर अलर्ट जारी है। मौसम में हलचल उतार चढ़ाव जारी रहेगा। तेज हवाओं के साथ मौसम परिवर्तन, बरसाती मौसम और बिजली चमक सकती है।
यहाँ पर सिरोही की बात करें तो 25-26 रात के लिए तो दिन के समय 27-28 के करीब तापमान रहेगा। बादल छाए रहेंगे, तीन दिन भारी बरसात, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी होगा और तेज हवा के साथ मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। श्री गंगानगर के बारे में बात करें तो अट्ठाईस उनतीस रात के लिए तो दिन में यहाँ पर सैंतीस अड़तीस उनतालीस के करीब तापमान रहेगा। पाँच दिन बादल छाए रहेंगे, मौसम में हलचल उतार चढ़ाव जारी रहेगा। टोंक की बात करें तो टोंक में रात के समय उनतीस तीस तो दिन में तैतीस चौंतीस पैंतीस के करीब तापमान रहेगा। पाँच दिन भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी और सोमवार को भारी बरसात और रविवार को भी भारी बरसात को लेकर अलर्ट है। उदयपुर की बात करें तो दोस्तों उदयपुर में भारी तबाही और बारिश और बिजली चमकने को लेकर अलर्ट है। विभिन्न इलाकों में मौसम बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। भारी से भारी बरसात को लेकर अलर्ट भी जताए जा रहे हैं। यानी पूरे राजस्थान में दोस्तों मौसम में हलचल है, उतार चढ़ाव जारी और भारी बरसात देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये था पूरे rajasthan ka Mausam का वीडियो। पसंद आए वीडियो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।